आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि periplaneta americana और blatta orientalis, इन दोनों के बीच में मेन डिफरेंस क्या है। तो ये दोनों जो साइंटिफिक नेम्स हमें दिए हुए हैं, कॉकरोच की अलग अलग स्पीशीज़ के लिए यूज़ किए जाने वाले ये साइंटिफिक नेम्स हैं। और हमें मालूम है कि कॉकरोच एक बहुत ही एक्सटेंसिवली स्टडीड और कॉमनली नोन इंसेक्ट पेस्ट है, जिसका अगर जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन हम देखें तो ये बहुत ही वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड एक इंसेक्ट है, दुनिया के हर एक कोने में ये पाया जाता है। तो periplaneta americana जो हो जाता है हमारा अमेरिकन कॉकरोच या कॉमन कॉकरोच, और blatta orientalis जो कि हो गया हमारा ओरिएंटल कॉकरोच, ये दोनों ही कॉकरोच की सबसे कॉमनली पाई जाने वाली स्पीशीज़ हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं इन दोनों का डायग्राम भी है और इन दोनों का मेन डिफरेंस जो इनके बीच में होता है वो हमें बताना है। तो पहले बॉडी शेप दिया, ये हमारा करेक्ट आंसर नहीं होगा, क्योंकि अगर दोनों इमेजेस को हम देखें, ये पहला वाला हो गया हमारा periplaneta americana, दूसरा वाला हो गया blatta orientalis. तो इन दोनों की जो बॉडी शेप है वो डिस्टिंक्ट नहीं है एक दूसरे से। हम कह सकते हैं कि दोनों ही स्पीशीज़ का जनरल बॉडी फॉर्म काफ़ी सिमिलर है, तो बॉडी शेप हमारे इसलिए आंसर नहीं होगा। विंग लेंथ यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि लेंथ ऑफ एंटीना, इसमें भी कुछ खास डिफरेंस नहीं है। एंटीना एक पेयर्ड थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है जिसका सेंसरी फंक्शन होता है। हम कह सकते हैं कि कॉकरोच के हेड रीजन में पाए जाने वाला ये एक थ्रेड लाइक अपेंडेज है जो कि अपनी एनवायरनमेंट को मॉनिटर करने में या इसमें जो भी चेंजेस हो रहे हैं उनको परसीव करने में कॉकरोच की हेल्प करता है। और दोनों ही स्पीशीज़ में ये thread like appendages paired structures होते हैं हेड रीजन में पाए जाने वाले, तो एंटीना में भी इतना फ़र्क नहीं है। और उसी तरह से लाइफ हिस्ट्री या जो लाइफ साइकिल होती है वो भी इनमें सिमिलर ही होती है। फ़र्क किस में हो जाएगा, क्लियरली हम देख सकते हैं कि periplaneta में हमें काफ़ी बड़े साइज़ के प्रोमिनेंट विंग्स मिल रहे हैं, जबकि blatta orientalis में हम कह सकते हैं काफ़ी रिड्यूस्ड विंग्स हैं और वेस्टिजियल भी इनको कह सकते हैं, क्योंकि इतने छोटे साइज़ के विंग्स होने की वजह से उड़ने की एबिलिटी इनमें अमेरिकन कॉकरोच या periplaneta के कंपैरिजन में काफ़ी कम होती है। तो विंग्स की लेंथ periplaneta और blatta में मेन डिफरेंस है, क्योंकि periplaneta के पास लार्ज प्रोमिनेंट विंग्स है, जबकि blatta के विंग्स वेस्टिजियल हैं और उड़ने की कैपेसिटी भी इसमें नहीं है। विंग लेंथ दोनों के बीच में मेन डिफरेंस हो जाएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।